मत्यप्रदीश में दरिंदिगी का ऐसा मामला सामने आया जिसे सुनकर आपके रॉंग टेक खड़े हो जाएंगे आलोट में एक महिला का अपहरण कर उसके साथ गैंग रेप किया गया इसके बाद उसके प्राइविट पार्ट को जला दिया गया इतने से भी जब दरिंदो का मन नहीं भरा तो महिला को जहर पिला कर उसे सड़क पर मरने के लिए छोड़ दिया देखे इस रिपोर्ट में वीडियो में रोती और बिलखती दिखाई दे रही दूध मुही मासूम अपनी फूटी किस्मत को रो रही है क्योंकि कुछ जालिम ने उसकी मा को उसी के सामने ही अपनी हवस और दबंगता का निशाना बनाया है मासूम के मुह से भले ही माशब्द के अलावा कोई बोल नहीं निकल रहा हो लेकिन ये नन्ही मासूम अपनी बेसुध पड़ी मा के आसपास जमा हुई भीड से रो रोकर यही सवाल कर रही है कि आखिर कब थमेगा बेबस और लाचार लोगों पर जुल्म आखिर कब थमेगा मध्यप्रदेश से बेटियों वो महिलाओं पर होता अत्याचार इस दौरान कुछ मुखदर्शक इस दृष्ष का वीडियो बनाते रहें लेकिन कुछ ने साहस दिखा कर महिलाओं की सुरक्षा पर बड़े-बड़े कानून और लाठी के दम पर रसूख बताने वाली पुलिस को सूचना दी इस किसने पगला परण जिए क्या लगता है वेगाओं दरसल अब पूरी घटना आलोट के छोटा बरखेडा गाओं की है जहां एक महिला को कुछ दबंगों ने अपनी हवस और हैवानियत का शिकार बनाया क्योंकि ये लोग महिला से किसी मामले को लेकर राजी नामा करवाना चाहते थे लिहाजा महिला जब दरजी के यहां कपड़े सिलवाने जा रही थी तब मौका देख जालिमों ने उसका अपहरण कर लिया फिर राजी नामे का दबाव बनाने के लिए ये तूट पड़े महिला पर और अपनी हैवानियत का शिकार बनाया महिला के साथ गैंग रेप करने के बाद भी जब इनका मन नहीं भरा तो इन जालिमों ने महिला के प्राइवेट पार्ट को बीडी से जला कर इससे पॉइजन पिला दिया फिर छोड़ दिया चौराहे पर मरने के लिए महिला के साथ ये दरिंदगी होते उसकी दूध मुही बच्ची देखती रही इनी को साथ मेले को अलोड थाने मेन रिपोर्ट है तिंदिन चार शार बार रिपोर्ट है पूर्ब में जो इसका पती था एक बिक्रम सी और इसके चारबान साथियों ने इसके साथ रात को इसको पकड़ के ले गए गई इसके साथ दुसकरब किया ऐसे ऐसा उस शेयर हे जैए इसके साथ दुसकरब किया उसकी जामों पर भी निसानी ही है और उसके बच्ची वी एक साथ में झोटी तीन तीन साल की असपास की चोटी बच्ची भी साथ में लिए प्राथ में पूरी तरह घायल महिला को अस्पताल पहुंचाया गया महिला के पती और इलाज कर रहे डॉक्टरों ने बताया कि बिडिता के साथ पूरी तरह अत्याचार किया गया है वहें इस पूरे मामले को लेकर अपनी सक्रियता का रोना रो रही है पलिस मीडिया से अपन्त उपचार के लिए अस्पताल में एड्मिट किया गया है फिलहाल महिला स्वस्थ है लेकिन जब मीडिया ने महिला से चर्चा की तो उस जुबान पर अत्याचार का दर्थ साफ जलक रहा था आज रामगर गाउं से फोन आया कि मेडम यहां पे एक महिला पाईजन पी हुई है और गंभी रवस्ता में पढ़ी है तो ततकल मोके पे गए वहां से उसको उठा के लाए और होस्पिटल में एड्मिट करवाया उसको और महिला से चर्चा करते पुष्टाज करते उसने ब मारपिट करते हुए उसको खाचरोत के रेवडी गाउं में लेगे वहां पे भी राजी नामा पे दबाव बना के उसको राजी नामा करवाने की कोशिस की उसने मना कर दिया कि मैं यहां नहीं करूंगी मैं कोट में करूंगी तो उसके साथ मारपिट की और वापस पिपलिय यह वीक्रिमी के दौरा ओर और जले म्या शियागई और पर पर हुआ हुआ लाके उसके साथ दो लोगों दौरा बलतकार करना बता है रहूल और विकरम सिंग्गे दौरा और गुपतां के जले हुए निसान भी है उसने और पी पाई जन कहां पिला ये उसको भुष नहीं अर यहीं बता रही है कि मुझे कहां पेका, क्या हुआ मेरे साथ कुछ नहीं मानुदू माँ बर्केड़ा से आये जीब में ब्यादि लाया मने मन करते दवा पाई उना मालम नहीं मने तक्डी नहीं तो उंटीन दवा कोग जी मानुदू के बियान नहीं देती है दवे पिला दो इसको और क्या फेंकी वह मालम कुछ नहीं में पेर तोड़ा इन बितु सिंग का अच्छ इमेरे रप में साथ में थी इसका पेर तोड़ा हुना एक को तो विक्रम सेंग एक करन सेंग लस्मन सेंग रावुद सिंग दिल्ला भाय पूर जब भी ऐसी घटना होती है या क्रूरता जहां पर मानोटा कि आती है वहां पर हमने पहले भी कहा कि इस तरह की घटना को बरदाश किसी भी रूप में नहीं किया जा सकता है आप देखोगे कि कमलनाच जी ने हमेशा संदर्बित बलातकार की परिणिती होती है बच्चों के साथ या वहशना तरीके से जो वहवार होता है उसके खिलाप फांसी तक की सजा के प्रोविजन को भी मूर्त रूप देकर काम करने की कोशिश से सरकार ने कानून के सम्मत की है ऐसे लोगों के पृति कानून अपना काम करेगा कुल मिलाकर मध्यप्रदेश में लगातार महिलाओं और बेटियों से बलातकार गैंग रेप जैसी घटनाएं निरंतर बढ़ती जा रही है इन सब के बढ़ने के बावजूद भी सरकार और पुलिस दोनों अपनी सफलता का रोना रो रहे हैं लिहाजा दबंगों के होसले बलातकार और गैंग रेप जैसी हैवानियत बढ़ती जा रही है बिरो रिपोर्ट, MP News, अलोट